एक अभी पिछले दो तीन दिनों से ऑस्ट्रेलियन मीडिया पे खबर चल रही थी जो मैंने देखी, मुझे बड़ा अफसोस हुआ, बड़ा दुख हुआ, मैं काफ़ी मुझे गम भी हुआ। एक यंग लड़का, पाकिस्तानी लड़का, जैसा कि आप लोगों को पता है न्यू साउथ वेल्स जो सिडनी की स्टेट है, जिस स्टेट में सिडनी है, वहां पे कुछ सैलाब आए हुए हैं और एक एक कैजुअलिटी अभी तक हुई, मेरा ख्याल दो, अब शायद दो हो गई हैं, लेकिन जब ये खबर आई थी तब ये पहली कैजुअलिटी थी और ओनली कैजुअलिटी थी। और वो अनफॉर्चुनेटली एक पाकिस्तानी लड़का था, इसका नाम अयाज यूनस था। ये यंग लड़का सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पढ़ रहा था, इसके दो भाई हैं, एक एक छोटी बहन है, कराची से था ये। इनकी ये लड़का बहुत चैरिटी वर्क भी करता था, इवन के जहां पे सैलाब आए हुए हैं वहां पे वॉलंटरली उन लोगों की हेल्प भी कर रहा था रिलीफ देने के लिए, क्योंकि बहुत सारे घर तबाह हो गए हैं, ज़ेर आब आ गए हैं। तो ये पाकिस्तानी लड़का बेचारा इस नई जगह पे गया, ग्लेनोरी मेरा ख्याल उसका नाम है उस टाउन का। यहाँ पर ये गया लड़का और ये सड़क जो आपको नजर आ रही है ये आगे पानी था और इसको पता नहीं चला कि ये पानी गहरा कितना, तो ये काफी गहरा पानी था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं साइन बोर्ड कितना नीचे, यानी ये गाड़ी की छत, ये दो गाड़ियों जितनी हाइट है होती है इस साइन की। तो ये उसके अंदर चला गया और फिर जैसे ही गाड़ी ज्यादा पानी में चली जाती है तो फिर वो फ्लोट करने लग जाती है गाड़ी, क्योंकि गाड़ी के अंदर हवा होती है। तो लेकिन उस वक्त सारा इलेक्ट्रिकल, नई गाड़ी थी, टोयोटा कोरोला थी, इलेक्ट्रिक पावर विंडोज थी, तो जैसे ही पानी गाड़ी में गया इंजन बंद हो गया और उसकी खिड़कियां ऊपर थी, सुबह का वक्त था, चार पांच बजे थे, तो वो खिड़कियां नहीं खोल सकता था, दरवाजा भी नहीं खोल सकता था क्योंकि अब बाहर से प्रेशर बहुत था। तो लड़का बेचारा गाड़ी में बंद हो गया और उसने ट्रिपल ओ को कॉल की इमरजेंसी को हेल्प के लिए। तो तकरीबन 40 मिनट वो गाड़ी पानी में तैरती रही और आहिस्ता आहिस्ता नीचे जा रही थी और उसकी वो कॉल उनके पास रिकॉर्ड है, उन्होंने भी रिलीज नहीं की, वो करेंगे भी नहीं। उस 40 मिनट में वो ऑपरेटर के साथ रहा, काम था और इंतजार करता रहा कि कोई आए सपोर्ट में, कोई इसको रेस्क्यू करने आए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब रेस्क्यू टीम वहां पे पहुंची, मेरा ख्याल उस वक्त काफी देर हो चुकी थी, मेरा ख्याल घंटे बाद पहुंची, और तब तक उसकी पानी, उसकी गाड़ी जो है नीचे बेचारे की लड़के की डूब चुकी थी और you know वो लड़का तब तक फोत हो चुका था। तो ये बड़ी एक अफसोस की बात है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें अब कुछ बातें हो रही हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने, न्यू साउथ वेल की जो वज़ीर आला स्टेट मिनिस्टर है, प्रीमियर है, उन्होंने, चीफ पुलिस ने, सब ने बड़े अफसोस का इजहार किया। उन्होंने फ़ौरन अयाज की बॉडी को वापस पाकिस्तान भेजने का का, का ऐलान भी किया। और लेकिन कुछ क्वेश्चंस उठाए हैं उन लोगों ने कि 40 मिनट तक एक लड़का, एक बंदा फ़ोन पे था और 40 मिनट तक कोई रेस्क्यू करने नहीं आया। आ, मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने कोताही की वगैरह, क्योंकि ऑब्वियसली जब ये स्टेट ऑफ इमरजेंसी थी, बहुत सारे लोगों की कॉल्स जा रही होंगी, बहुत सारी पुलिस कहीं पे बिजी होगी, रेस्क्यूज कहीं पे बिजी होंगे, लेकिन ये वो सारे सवालात हैं जो कॉरोनर एक इंक्वेस्ट होता है, जिसके बाद एक इन्वेस्टिगेशन टीम बैठती है जो देखती है कि कि जो हुआ ये ऐसा क्यों हुआ और ऐसा वाकया दोबारा मुस्तकबिल में ना आए। तो उसमें ये कॉल को दोबारा देखा भी जाएगा और उसमें you know I hope कि कोई ऐसी कोई इंफॉर्मेशन कोई ऐसी मिले जिससे घर वालों को, अयाज के घर वालों को सपोर्ट मिले। लेकिन एक बात मैंने नोट की कि इसके ऊपर शायद पाकिस्तान में बात ज्यादा ना हो, और अगर अब की मेरी अभी तक जो जो मुसलमान इसको देख रहे हैं और उनको अफसोस हो रहा है कि वाकई बेचारा यंग लड़का 25 साल का घर से पढ़ने गया, वो क्या हमारे पंजाबी में कहते हैं माँ दलाल, तो बेचारा लड़का कितने ख्वाब होंगे उसके माँ बाप के और उसके भी। अगर आपको ये कहानी सुन के अफसोस हुआ, दुख हुआ, और अब मैं जो आपको बताऊंगा और आपका दुख अगर कहीं चला गया तो इसका मतलब आप भी इंसानियत के काबिल नहीं है, आप अपने आप को इंसान मत कहिएगा। क्योंकि ये लड़का जो था ये अहमदी कम्युनिटी से बिलोंग करता था। ये वो अहमदिया मुस्लिम यूथ ऑस्ट्रेलिया की ऑर्गेनाइजेशन है। वकास अहमद ये बता रहे थे इंटरव्यू में, चैनल सेवन के इंटरव्यू में, उन्होंने खैर ये तो नहीं बताया कि वो भी अहमदिया कि अहमदिया और उसकी उन्होंने कोई डिस्टिंक्शन तो नहीं की, लेकिन शायद ऑस्ट्रेलिया वालों को पता नहीं है कि अहमदिया जो पाकिस्तान में वो बड़े परसिक्यूट होते हैं, तो उन्होंने टीवी पे लिख दिया अहमदी अहमदिया मुस्लिम यूथ। तो ऑब्वियसली अहमदिया मुस्लिम यूथ ऑर्गेनाइजेशन के साथ लड़का काम कर रहा था, जिस पे उन्होंने, और ये बहुत सारा चैरिटी का भी काम कर रहा था लड़का। तो अगर अब ये सुन के कि चलो वो अहमदी था, कादियानी था, तो अब हमने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन नहीं कहना। अगर अब आपके एकदम से रवैया बदल गया तो आप अपने आप को इंसानियत के काबिल नहीं समझ सकते। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।